अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब खैरियत से होंगे। सो, आज का व्लॉग मैंने वहीं से ही स्टार्ट किया था जहां पर मैंने अपना लास्ट व्लॉग एंड किया था, क्योंकि आज था ईद का दूसरा दिन और हम आए थे बच्चों को लेके मॉल के थोड़ा इनको राइड वगैरह दे दें, थोड़ा ये भी आ, मस्ती वगैरह कर लें। तो उसके बाद जो है ना फिर हमारा आगे जाने का प्लान था, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा थी इसलिए हमने कोई ख़ास प्लान नहीं रखा था कि कहीं बच्चों को लेके बाहर जाएं, क्योंकि इतनी ज़्यादा गर्मी में दिल ही नहीं करता कि इनको लेके हम कहाँ जाएं। तो बस ही फिर बच्चों को लेके हम मॉल आ गए थे और यहाँ पर इनकी मस्तियाँ जो है ना वो स्टार्ट हो गई थी। बच्चे जो है ना वो इतने में ही खुश हो जाते हैं। ईद के पहले दिन जब हम घर से बाहर निकले थे ब्रेकफास्ट करने के लिए, जब हम घर वापस आ रहे थे तो शाजिर ने क्या बोला कि मुझे घर नहीं जाना। लेकिन आज जब हम इसको डायरेक्ट यहाँ पर लेके आए ना, घर से निकले तो हम पहले बच्चों को लेके मॉल ही चले गए थे। तो इस टाइम पर ये कह रहा था कि पापा अब हमने घर जाना है, अब मैंने घर जाना है। तो बस जी बच्चों को अपना फेवरेट काम कुछ मिल जाए ना तो फिर उन्होंने घर जाना होता है। अगर हम कहीं शॉपिंग पर या ग्रोसरी पर चले जाए ना तो फिर शाहजन का दिल नहीं होता, कहता है कि अब कहाँ जाना है, अभी घर नहीं जाना। यहाँ पर जी और यहाँ पर जी मेरे छोटे साहब निकाल रहे थे गम्बो, इसको निकालनी नहीं आ रही थी। और इत्तफाकन ऐसा होता है कि जब भी हम मॉल आते हैं ना हमारे पास कॉइन्स ही नहीं होते हैं, ना मेरे पास होते हैं ना मेरे हस्बैंड के पास होते हैं। तो इसका इतना दिल होता है कि मैंने ये निकालनी है। और इस बार मेरे बैग में कॉइन्स थे तो मैंने फिर इसको जो है ना ये निकाल के दिया। इसको निकालना तो नहीं आ रहा था लेकिन इसके पापा ने हेल्प की, लेकिन ये खुश हो गया। और यहाँ पर जी शासन अपने पापा के साथ गेम खेल रहा था। अभी इसको खेलनी तो नहीं आती है लेकिन इन्होंने ये सब चीज़ें टीवी में देख देख कर ना तो बहुत ही एक्साइटेड होते हैं कि हमने ये भी करना है वो भी करना है। तो सभी चीज़ें इन्होंने फिर आके यहाँ पर करनी होती है। हालांकि इनको खेलना नहीं आता, कुछ पता नहीं है, बस टीवी में देखते हैं तो बस इन्होंने वही करना होता है। बस ही मॉल से निकलने के बाद हम सीधा पहुंच गए थे नर्सरी, क्योंकि हमारे जो काम होते हैं ना इस तरह के वो वीकेंड पर ही होते हैं। मैंने जी काफ़ी दिन से अपने हस्बैंड को बोला हुआ था कि मुझे एलोवेरा प्लांट लेना है, तो बस एलोवेरा का पौधा लेने हम यहाँ पर आ गए थे। और जो है ना एक हमें गमला भी चाहिए था। मैंने कुछ काफ़ी टाइम बल्कि पहले मनी प्लांट लिया था, लेकिन वो मैंने पानी में डाल के रखा था, अभी तक ग्रो नहीं कर रहा था। तो फिर मेरे हस्बैंड ने बोला था कि इसको मट्टी में लगाओ, उसमें फिर जल्दी ग्रो करेगा। तो उसके लिए भी एक गमला लेना था और मुझे एलोवेरा का जो प्लांट है ना वो भी लेना था। तो बस ये प्लांट हम लेके अभी अंदर आ गए थे। यहाँ पर जी हमने करनी थी पेमेंट, और बच्चों को पता नहीं था कि जहाँ अंदर हम काउंटर पे आए ना, यहाँ पर बहुत ही प्यारे इन्होंने फ्लावर्स रखे हुए थे, बहुत ही कोई खूबसूरत प्लांट थे।
दिल कर रहा था ये भी ले लें वो भी ले लें, लेकिन हमारा घर छोटा है, जगह है ही नहीं, वरना मुझे तो प्लांट्स वगैरह बहुत ज़्यादा पसंद है। मेरा दिल करता है मैं काफ़ी सारे प्लांट घर में रखूं, क्योंकि घर भी छोटा है और फिर हमारी बालकनी भी छोटी है। बस ये जो चीज़ें हमें चाहिए थी वो हमने ले ली थी और बच्चे जो है ना वो यहाँ पर अपनी मस्तियों में लगे हुए थे। बस जी इसी तरह से हमने अपनी ईद गुजार दी थी, क्योंकि ईद का जो माहौल होता है ना वो पाकिस्तान में होता है, वहाँ पर ईद की रौनक होती है। यहाँ पर बिल्कुल ही बोरिंग सी ईद होती है, पता ही नहीं चलता कि ईद है। अच्छा, ईद के पहले दिन आपको फिर भी लग रहा होता है कि ईद है, लेकिन दूसरे दिन तो यहाँ पर कोई आता पता नहीं होता कि ईद है। बस जी उसके बाद फिर हमने ग्रोसरी करनी थी, ग्रोसरी की, और उसके बाद जो है ना फिर हम पहुँच गए थे सीधा घर। इतने में हम थक भी गए थे, क्योंकि पहले बच्चों को मॉल लेके गए, उसके बाद जी फिर हम नर्सरी गए, वहाँ से प्लांट लिए, उसके बाद जी फिर ग्रोसरी करनी थी, घर की ग्रोसरी की, और उसके बाद जो है ना फिर हम घर आ गए थे। तो बस घर आए तो बच्चों को भूख भी लग रही थी, तो इनको आके पहले मैंने कोकोनट वाटर दे दिया था। दोनों भाई बैठ के पियेंगे, शेयर करते हैं दोनों, माशाल्लाह एक फिनिश कर देते हैं। उसके बाद जी फिर मैंने इनके लिए रख दिए थे आते ही ना नगट्स बनने के लिए, क्योंकि इनका खाने का टाइम हो रहा था, बच्चों को भूख भी लग रही थी। बच्चों को मैंने नगट्स दे दिए थे, इन्होंने आराम से बैठ के नगट्स खाए थे, थोड़ी इनकी तसल्ली भी हो गई थी। और उसके बाद जो है ना फिर मैंने आराम से इनके लिए रोटी बना ली थी, अपने लिए भी बस एक रोटी बनाई थी। और सालन जो है ना वो कल का पड़ा हुआ था, आलू पालक मेथी का भी था, मटन का भी था, तो बस उसी के साथ जो है ना फिर हमने रोटी खा ली थी। बस ये हो गया था हमारा डिनर। और बच्चों ने यहाँ पर जल्दी जल्दी ढाली हुई थी कि बस जल्दी से नगट्स दे दें, क्योंकि बच्चों को ना फ्रेंच फ्राइज हो, नगट्स हो, इस तरह की चीज़ें ना बहुत ही पसंद है।
शाहजैन तो जाओ।
शाहजैन जी यहाँ पर रो रहा था कि मुझे बेबी केचप दी है कि ज़्यादा सारी केचप दे। इनको थोड़ी केचप दो ना तो इनको मज़ा ही नहीं आता, कहते हैं कि ज़्यादा सारी दे, और मैं थोड़ी थोड़ी देती हूँ क्योंकि फिर ये सारी अपने हाथों और मुंह पे लगा लेती हैं।
लेके आओ शायद।
उसके बाद जी बच्चों ने नगट्स खा लिए थे। फिर हमारा आ गया था जी यहाँ पर पार्सल, बेल हुई तो बस बच्चे फिर जल्दी से जाते हैं कि मामा कौन आया।
ओके कम कम शाहजैन कम बेटे।
आजकल इनको भी पता लगा हुआ है ना कि मामा चीज़ें ऑर्डर करती है, तो बस कहते हैं मामा अंकल आया है। बस जी फिर बच्चे पार्सल लेके आए और उसके बाद जो है ना फिर जा रहे थे पेमेंट देने के लिए। अच्छा, ये मैंने एक एड्रेस ऑर्डर किया था, ईद से पहले किया था वन वीक, लेकिन ये मुझे ईद के बाद ही मिला है, मतलब ईद के दूसरे दिन मिला है इवनिंग के टाइम पर। बस ये अभी मैंने इसको रख दिया था और बाद में फिर इसको ओपन करूँगी और फिर आप लोगों के साथ भी शेयर करूँगी कि मैंने कौन सी चीज़ें मंगवाई थी और कौन सा ड्रेस ऑर्डर किया था। वैसे तो ये व्लॉग कल अपलोड होना था, लेकिन आ, मुझे काफ़ी ज़्यादा फ्लू हो रहा था क्योंकि मुझे फ्लू एलर्जी है। जैसे ही हम गर्म मौसम में निकलते हैं तो मुझे उसी टाइम ही छींकें स्टार्ट हो जाती हैं, नाक से पानी आना शुरू हो जाता है। और जैसे ही फिर हम घर आते हैं तो फिर भी यही मसला होता है। जैसे ही गर्म ठंडा चेंज होता है ना मौसम, तो मुझे जो है ना वो फ्लू एलर्जी स्टार्ट हो जाती है। और मेरा थोड़ा गला भी ख़राब हो रहा था पता नहीं किस वजह से, तो मुझसे बिल्कुल ही बोला नहीं जा रहा था, ठीक से आवाज़ नहीं निकल रही थी, क्योंकि मैंने व्लॉग तो एडिट किया हुआ था लेकिन वॉइस ओवर करने की मेरी हिम्मत ही नहीं हुई, नहीं हुई, तो बस इसलिए जो है ना मेरा व्लॉग लेट हो गया था। बस ये हम लेके आए थे एलोवेरा का प्लांट, क्योंकि मैं अपने घर में हमेशा एलोवेरा प्लांट ज़रूर रखती हूँ, क्योंकि ये स्किन पे लगाने के लिए भी काम आता है और बालों में भी मैं एलोवेरा लगाती हूँ। और दुबई जब मैं आई हूँ ना तो काफ़ी टाइम से प्लान कर रही थी लाना है लाना है, फिर सोचती थी रखूँगी कहाँ, और फिर मैंने कहा कि बालकनी में रख दूँगी, और फाइनली फिर मैं आज लेके आ गई थी क्योंकि इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। मैं अम्मी के घर पे थी तब भी मैंने एलोवेरा लगाई हुई थी, और उसके बाद जब मैं कराची में थी तो वहाँ पर मैंने इससे भी बड़ा प्लांट ला के रखा हुआ था। तो जो हम मार्केट से एलोवेरा लेते हैं काफ़ी ब्रांड्स की होती है, उसमें अच्छी भी होती हैं, लेकिन जो घर की फ्रेश एलोवेरा होती है ना इसकी तो फिर बात ही अलग है। जब भी आपका दिल करे थोड़ी सी आप आ, काट के तो फेस पे लगा लें, बालों में लगा लें। और ये जी हम लाए थे वाइट वाला गमला न्यू, इसके अंदर मिट्टी जो है ना वहीं से हम डलवा के लाए थे, थोड़ी एक्स्ट्रा भी लाए थे कि अगर ज़रूरत पड़ जाए तो हमारे पास हो, वरना यहाँ पर अगर आपने मिट्टी लेनी हो ना तो वो बड़ा एक आपको पैकेट लेना पड़ता है। तो बस इसके अंदर मैंने ये मनी प्लांट लगा दिया था। मनी प्लांट तो ये मैंने आठ नौ महीने पहले लिया था, इसको मैंने पानी में लगाया हुआ था, लेकिन ये पानी में बिल्कुल ग्रो भी नहीं कर रहा था। और ऊपर से मैंने इसको किचन में रखा हुआ था। अब किचन में मेरा मिट्ठू होता है तो वो इसको खाता रहता है, सारा ही उसने मून के ना इसके पत्ते वत्ते कुतर दिए थे। तो मैंने कहा चले इसको गमले में लगाती हूँ ताकि ये मिट्ठू से बच भी जाए, थोड़ा ग्रो भी कर जाए। और जी यहाँ पर बच्चों की फुल मस्तियाँ चल रही थी। शासन भी ये लेके आया हुआ था बॉक्स के, मम्मा इसके अंदर मुझे भी प्लांट लगा दे। बस बच्चों की ना मस्तियाँ साथ साथ चलती रहती हैं। और ये मेरे पास छोटा वाला एक गमला पड़ा था, मतलब इसके अंदर हम मनी प्लांट लेके आए थे, ये मनी प्लांट वाला था, तो इसके अंदर भी मैंने मिट्टी डाल के ना दो छोटे छोटे एलोवेरा लगा दिए और मैंने कहा कि इसको मैं बाथरूम में रख दूंगी। और ये वाला जो गमला था इसको मैंने अच्छे से साफ़ कर दिया था, नीचे से इसकी प्लेट भी मैंने रख दी थी। और मनी प्लांट इसमें बहुत अच्छा लग रहा था। बात ये है कि अब मिट्ठू से बचा है। और एक जो बड़ा वाला था ना इसको मैंने फ़िलहाल के लिए इस प्लास्टिक की जो बड़ी पानी वाली बोतल होती है ना वो काट के उसके अंदर लगा दिया है, ताकि ये अच्छे से जब ग्रो करेगा ना, बढ़ने लगेगा, तो फिर मैं इसको गमले में शिफ्ट कर दूँगी। और ये जो छोटा पॉट था ना जिसके अंदर मैंने एलोवेरा लगाई थी, तो इसके अंदर मैंने डाल दिए थे ऊपर से स्टोन कि इसको मैं बाथरूम में रखूँगी तो मट्टी भी नज़र ना आए और थोड़ी इसकी लुक भी अच्छी सी लगे ना। तो बस ही मैंने ये दोनों मनी प्लांट्स भी लगा दिए थे। और ये वाला जो मेरा छोटा वाला जो है ना पॉट है ना, ये इतना कोई प्यारा लग रहा था, ऐसे लग रहा था कि ये आर्टिफिशियल प्लांट है। और बच्चे तो बस कह रहे थे कि ये हमें ही दे दे खेलने के लिए। इसको मैंने कहा कि मैं बाथरूम में रखूँगी, क्योंकि मैं जो जो एलोवेरा लाई हूँ ना तो उन्होंने कहा है आप इसको अंदर भी रखेंगी तो भी ग्रो करेगी, अगर मैं इसको बाहर रखूँगी तो भी ये ग्रो करेगी। और बस इसको फिर मैंने बाथरूम में रख दिया था, क्योंकि इतने में मैं थक भी गई थी, क्योंकि सुबह से बस काम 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 और चल सो चल काम ही चल रहे थे। और मेरी यही कोशिश थी कि मैं जल्दी से सारा कुछ वाइंड अप कर दूं। और बस जैसे ही मैं ये प्लांट वगैरह लगा के सब चीज़ों को अपनी जगह पर रख के हटी, और यहाँ पर जी इसको जो बड़ा वाला प्लांट था ना वाइट, उसको मैंने अभी फ़िलहाल तो यहाँ टेबल पे रखा हुआ है। अब देखते हैं कि बाद में इसकी कहाँ जगह बनाती हूँ, क्योंकि इतने में ही मैं थक गई थी। बस मेरा यही था कि मैं जल्दी से इन चीज़ों को बस समेट लूँ। जो एलोवेरा का प्लांट है इस, इसको मैं सुबह बालकनी में रखूँगी, क्योंकि अभी मैं थक गई थी, मेरी बिल्कुल भी हिम्मत नहीं थी। यहाँ पर जैसे ही मैं सारे काम करके हटी, बच्चे हालांकि आराम से बैठ के खेल रहे थे, शाजन को हल्की सी खांसी है और उसने फिर वॉमिटिंग कर दी।
और पूरा कारपेट इसने गंदा कर दिया था, सारे कारपेट पे, नीचे फ्लोर पे। फिर मुझे सारा कुछ क्लीन करना पड़ा और, और फिर मैंने शासन को चेंज करवाया और उन दोनों भाइयों को फिर मैंने चॉकलेट दी कि आप लोग बैठ के खाएं। और फिर मुझे अपनी नेल पॉलिश उतारनी थी तो मैंने कहा इस, आ, जल्दी से मैं इसको उतार लूँ, क्योंकि जितने मुझे लगाने की खुशी होती है ना उससे ज़्यादा मुझे टेंशन उतारने की होती है, क्योंकि फिर नमाज़ पढ़नी होती है और जब तक नेल पॉलिश लगी होती है तो आपका वज़ू नहीं होता। जाहिर सी बात है जब वज़ू नहीं होगा तो नमाज़ भी नहीं होती है। अच्छा, नेल पॉलिश उतारने वाले मेरे कॉटन्स जो है वो ख़त्म हो गए थे और इसके लिए फिर मैंने क्या किया कि एक वाइप्स लिया और उस वाइप को अच्छे से मैंने ड्राई होने के लिए रख दिया था वॉश करके। और जब ड्राई हो जाता है तो उसके मैं छोटे-छोटे पीसेस कट कर लेती हूँ और इससे बहुत ही अच्छे से ना आपकी नेल पॉलिश रिमूव हो जाती है। जो हम कॉटन बड्स लेते हैं ना नेल पॉलिश उतारने के लिए, उससे भी ये बहुत अच्छा सा वर्क करती है और बहुत ही नीट क्लीन आपके नेल्स जो है ना वो साफ़ हो जाते हैं। और जो मैं लिक्विड यूज़ कर रही थी ना वो कूल एंड कूल का था, इसको मैं फ़र्स्ट टाइम यूज़ कर रही हूँ और ये भी बहुत अच्छा था। वन ड्रॉप मैं लगाती थी और आपका वन नेल्स अच्छे से इससे क्लीन हो जाता था। और एक ही वाइप्स यूज़ हुआ था एक हाथ के ऊपर और बहुत अच्छे से मेरे नेल्स क्लीन हो गए थे। इनके अंदर काफ़ी मैल और मट्टी फंसी हुई थी क्योंकि अभी मैंने प्लांट लगाए थे ना और उसी की वजह से मेरे नेल्स ज़्यादा ही गंदे हो गए थे। और बस ये अभी मैं इनको अच्छे से क्लीन करूँगी। और यहाँ पर जी आप इसी तरह से अपने नेल्स को क्लीन कर सकते हैं, कोई आप कपड़ा ले लें या फिर एक वाइप्स ले लें तो इससे बहुत ही अच्छे से ना आपके नेल्स क्लीन हो जाते हैं। अभी थी स्किन केयर की बारी, तो यहाँ पर मैंने लगानी थी अपने फेस पर एलोवेरा और मैं देख रही थी कि कहाँ से काटूँ, तो बस यहाँ पर मैंने छोटा सा पीस एक कट कर लिया था। ये दो तीन दिन मेरा अभी चलेगा। तो इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और उसके बाद इसके दो पीसेस कर लूँगी और बस जो है ना इसको मैं अपने फेस पर लगाऊंगी। तीन चार मिनट इसका रब करना है और उसके बाद जो है ना पंद्रह मिनट लगा के छोड़ दूँगी और उसके बाद जो है ना बस नॉर्मल पानी से इसको वॉश कर लूँगी, क्योंकि एलोवेरा हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है। आ, इसके बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। अगर आप फ्रेश एलोवेरा यूज़ करते हैं तो फिर क्या ही बात है, क्योंकि क्योंकि ये हमारी स्किन को लाइट करती है, हमारी स्किन को ब्राइट बनाती है, जो भी हमारे स्किन पर डार्क स्पॉट होते हैं, एक्नी होती है, उसको भी ट्रीट करती है। बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं एलोवेरा को यूज़ करने के। और मेरा मिट्ठू जी मेरे पास बैठ के खा रहा था एलोवेरा, जो मैंने साइडों से कट की थी ना, तो ये उसी को बैठ के बहुत ही मज़े के साथ खा रहा था। सो ये थी मेरी आज की वीडियो। होपफुली कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना है, प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।